Hello everyone, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों, पिछले सेशन के अंदर हमने जनरल स्टडीज़ पेपर वन के बारे में चर्चा करी थी। आज हम चर्चा करेंगे जनरल स्टडीज़ पेपर टू के बारे में। आप जैसा कि जानते होंगे, अगर मैं बात करूं तो इस बार का जो 2024 का मेंस का पेपर है, तो इस तरह से सबसे पहले 20 सितंबर को आपका एसए का पेपर है, उसके बाद 21 सितंबर के आपके दो पेपर जीएस के एंड फिर 22 सितंबर को GS paper three and GS paper four आपको अटेम्प्ट करने होंगे। देखो, इस पेपर के बारे में चर्चा हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जहां पर हमने हिस्ट्री, आपका सोसाइटी एंड ज्योग्राफी, इन तीनों का डिस्कशन किया। अब हम डिस्कशन करेंगे जनरल स्टडीज पेपर टू का, जो कि आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को आफ्टरनून में होने जा रहा है। ठीक है सर। अब देखो, अगर इस पर्टिकुलर पेपर टू की मैं डिवीजन की बात करूं तो यहां पर मैंने इसको दरअसल में टोटल चार पार्ट्स में डिवाइड किया है एंड ये चार पार्ट्स आपके हैं। पहला पार्ट हो गया आपका पॉलिटी प्लस कॉन्स्टिट्यूशन, दूसरा पार्ट आपका है with regards to governance, right, तीसरा पार्ट आपका है सोशल जस्टिस के रिगार्डिंग एंड लास्ट पार्ट आपका है इंटरनेशनल रिलेशन यानी कि आईआर के पर्सपेक्टिव से। तो टोटल जीएस पेपर टू को आप इन चार पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, polity, constitution, governance, social justice and IR. अगर देखो बात करें जनरल स्टडीज पेपर टू की, तो जैसा कि हर पेपर होता ही है ढाई सौ मार्क्स का, यहाँ पर भी ये टू फिफ्टी मार्क्स का जो पेपर है, इसमें बिना ये जो चारों कंपोनेंट्स हैं इनकी वेटेज अलग अलग है। सबसे ज़्यादा जो वेटेज है वो है आपकी पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन की। पिछले कुछ सालों की अगर मैं बात करूँ ना, तो ढाई सौ में से पचास परसेंट यानी कि लगभग वन ट्वेंटी फाइव मार्क्स का पेपर यहां से आता है। ये लगभग फिक्स है एक सौ पच्चीस मार्क्स। उसी तरह से अगर मैं बात करूं आईआर की, तो बीस परसेंट पेपर यहां से आता है, यानी कि टोटल पचास मार्क्स का पेपर आपको यहां देखने को मिल जाएगा। ये दोनों कंपोनेंट्स लगभग ऐसे ही आते हैं, एक सौ पच्चीस मार्क्स पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन से, पचास मार्क्स आपके आईआर से। पर बाकी जो पोर्शन होता है ना, वो थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है। कभी गवर्नेंस में एक दो क्वेश्चन ज़्यादा पूछ लिए, सोशल जस्टिस से कम हो गया या सोशल जस्टिस से बढ़ गया, ऐसे होता रहता है। जैसे अगर दो हज़ार तेईस की बात करूं तो सोशल जस्टिस का वेटेज था बारह परसेंट, बारह परसेंट का मतलब आपका बीस नंबर का पेपर यहाँ से आया, एंड ये अठारह परसेंट, अठारह परसेंट मतलब आपका बेसिकली हो गया, ठीक है, तो ये हो गया लगभग आपका फोर्टी फाइव मार्क्स के आसपास, राइट। तो one twenty five plus forty five, one eighty, two hundred, two fifty, ये दो हज़ार तेईस का ब्रेकअप है। पर पिछले सालों में ना ये ऐसा भी होता है कि ये सोशल जस्टिस कभी बीस की जगह चालीस हो गया एंड गवर्नेंस पैंतालीस की जगह कभी पच्चीस के आसपास पहुंच गया। These things keep on happening. थोड़ा और डिटेल में अगर हम देखें तो आप पिछले पांच साल का देखो, पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन इज फिक्स्ड one twenty five, आपका जो आईआर है ये भी हर साल सेम है फिफ्टी, पर यहाँ पर बाकी अगर बात करूँ ना गवर्नेंस की, तो गवर्नेंस पिछले साल 45 पे था, उससे पहले 35 था, उससे पहले 15 था, 20 रहा है, 25 रहा है, आपका 25 रहा है। सेम सोशल जस्टिस पिछले साल ऐसे था 30 40 ऐसे ऊपर नीचे, मतलब थोड़ा बहुत होता रहता है, एक दो क्वेश्चन कभी गवर्नेंस से ज़्यादा आगे कम आगे, ये चीज़ें चलती रहती हैं। तो यहाँ पर ना आप लोगों ने एक चीज़ तो समझ ली होगी कि सर आधा पेपर तो पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन से ही आ रहा है, तो विदाउट अ डाउट ये जो टॉपिक है हमारे टिप्स पे होना चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों, हमारा जो सृजन मेंस गाइडेंस प्रोग्राम है, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सकती है, चाहे वो रेगुलर बेसिस के ऊपर आंसर राइटिंग की फॉर्म में हो, उनकी एवेल्युएशन एंड साथ ही साथ मेंटरशिप की फॉर्म के अंदर। देखो, जब आप आंसर राइटिंग करते हो तो रेगुलर बेसिस के ऊपर अगर आपको इनपुट्स मिलते रहते हैं तो आप अपने आप को धीरे धीरे करके बेहतर करते जाओगे एंड हमारे जो एक्सपीरियंस मेंटर्स हैं यहाँ पर आपको पूरी तरह से हेल्प भी करेंगे। पिछले साल ऑल इंडिया रैंक 13 मेधा आनंद जी एंड इसी तरह से 57 से भी ज़्यादा सिलेक्शंस इसी पर्टिकुलर सृजन मेन गाइडेंस प्रोग्राम से हुए हैं। तो आप भी इसका डेफिनेटली आप यूज़ कीजिए। ये पर्टिकुलर प्रोग्राम उन बच्चों के लिए पूरी तरह से फ्री है जो इस बार अपना प्रीलिम्स क्लियर करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है, वहां पर जाकर आप इस प्रोग्राम के अंदर एनरोल कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। तो प्रायोरिटी ऑर्डर में हमारे सबसे पहले तो पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन होना ही चाहिए। एंड इसमें भी देखो बहुत सारे बच्चे पता क्या करते हैं, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हमने प्रीलिम्स जब पढ़ा था तो उस समय लक्ष्मीकांत बुक पढ़ी थी या जो भी आपने पढ़ा था, तो वही चीज़ हम मेंस के लिए यूज़ कर सकते हैं क्या? ये सवाल आता है बच्चों का एंड ये काफ़ी जेन्युइन सवाल भी है। देखो एक्चुअल में क्या होता है ना, पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन का भी मैं क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करूंगा। क्वेश्चंस आपके आते हैं जो लक्ष्मीकांत से हैंडल हो सकते हैं, पर सारे क्वेश्चन वहां से हैंडल नहीं हो सकते। फॉर एग्जाम्पल यूपीएससी जो पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन पूछता है वो करंट ओरिएंटेशन के ज्यादा होते हैं। जैसे मान लो कि सेंटर और स्टेट के बीच में कुछ इश्यूज आ रहे हैं, तो UPSC is likely to ask कि इनको हम कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं या फिर क्या बेटर स्टेप्स लिए जा सकते हैं। पॉलिटी वाला जो कॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट है वो तो आपका लक्ष्मीकांत कवर कर देगा, पर उसमें कैसे वैल्यू एडिशन करना है, कैसे करंट अफेयर्स डालने हैं, कैसे आपके अच्छे अच्छे केस लॉज, आपके आर्टिकल्स डालने हैं, वहां पर हमें थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी। वो सिर्फ प्रीलिम्स का पढ़ के यहाँ पे काम नहीं चलेगा, क्योंकि जब तक आप सुप्रीम कोर्ट जजमेंट, अपने आर्टिकल्स, अच्छे सुझाव, आपकी कमेटीज के रिकमेंडेशन अपने आंसर्स में नहीं डालेंगे तो कहीं ना कहीं आपके जो आंसर्स होंगे वो अधूरे अधूरे से लगेंगे। ठीक है सर, डेफिनेटली इसको और डिटेल में देखेंगे। इसके अलावा बाकी जो तीनों पार्ट्स है ना, इनमें देखो जैसे मैंने आपको बताया आईआर से हर साल 50 नंबर का पेपर आता है। अब आईआर से 50 नंबर का पेपर आता है, पर आईआर तो अपने आप में सर बहुत बड़ा कंपोनेंट हो जाता है कई बार। हाँ बिल्कुल ठीक बात है, पर मैं अभी आप लोगों से पिछले 5 साल के जब एनालिसिस डिस्कस करूंगा, आप रियलाइज करोगे जो टोटल ये 50 का नंबर का आता है ना, इनमें 90% क्वेश्चंस आपके करंट एस्पेक्ट से होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ऑकस का फॉर्मेशन हुआ तो उसके ऊपर क्वेश्चन आ गया, आई टू यू टू का फॉर्मेशन हुआ तो उसके ऊपर क्वेश्चन आ गया, श्रीलंका क्राइसिस में था तो इंडिया श्रीलंका के ऊपर क्वेश्चन आ गया, माइग्रेंट्स को लेके बात हुई तो कहीं ना कहीं डायस्पोरा के साथ, मतलब you know diaspora की बात हो रही थी तो उसके ऊपर क्वेश्चन आ गया। सो ऐसे क्वेश्चन जो आईआर के क्वेश्चन आते हैं ना, they are mostly from the current aspects only. And अगर आप सुमित सर के एडिटोरियल डिस्कशन रेगुलरली फॉलो करते हो तो पिछले पांच साल के क्वेश्चन तो सर के एडिटोरियल से ही आपके पक्का सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। बाकी देखो गवर्नेंस एंड सोशल जस्टिस, काफी बच्चे ना ये मिस कर देते हैं, वो सोशल जस्टिस आप मिस कर देते हो कई बार कि ये तो हो ही जाएगा। ये ना देखो आसान टॉपिक्स हैं, इनका अगर आपने अच्छे से कंटेंट आपने कर लिया ना तो you are sorted for these thing. Similarly governance के अंदर, गवर्नेंस के अंदर हमें लगता है यार आसान चीज ही तो है, पर एक्चुअल में इसमें की भी कुछ टर्मिनोलॉजीज होती हैं कि जैसे गुड गवर्नेंस क्या है, transparency, accountability, rule of law, ठीक है ना, value for the service, e governance क्या है, इनके और अच्छे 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 कुछ एग्जाम्पल्स, सेकंड एआरसी क्या कह रही है। अगर ये सब चीजें हमारे आंसर्स में होंगी तो हम इनको भी अच्छे से कर पाएंगे। ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये दो वो टॉपिक्स हैं जो बच्चे अक्सर मिस कर देते हैं, पर आपको मिस नहीं करने। इजी क्वेश्चन आते हैं, इजी क्वेश्चन में अच्छा कंटेंट लिखोगे तब अच्छे नंबर आएंगे, अदरवाइज सब लोग जनरलाइज कंटेंट लिख देते हैं एंड उससे कई बार ना ये जो सेट्स हैं इनमें हम नंबर उतना स्कोर नहीं कर पाते, तो ये गलती सर आपको नहीं करनी है। चलो एक एक करके फिर देखते हैं। सबसे पहले पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन को देखते हैं। ये आपके सामने पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन का आपका पूरा सिलेबस है। यहाँ पर देखो बात हुई है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, एंड इसमें भी जो बेसिक स्ट्रक्चर है definitely happens to be very very important. ये हर एक टर्म ना अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे अमेंडमेंट्स क्या क्या हुई हैं, जैसे अभी हम डिस्कस करेंगे hundred first constitutional amendment, GST, उसके बारे में एक क्वेश्चन आपका पॉलिटी में आया हुआ है एंड दो तीन बार क्वेश्चन आपके इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से पूछ लिया गया है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हो गया, हिस्टोरिकल अंडरपिनिंग्स आपका 1919 जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसके ऊपर क्वेश्चन आ रखा है, एंड बेसिक स्ट्रक्चर के ऊपर तो यूपीएससी ने बार बार क्वेश्चन पूछा ही हुआ है कि you know कैसे बेसिक स्ट्रक्चर इवॉल्व हुआ है समय समय के साथ, कैसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट की तरह काम करता है। ऐसे क्वेश्चन बहुत फ्रीक्वेंटली यहाँ से आते हैं। फिर देखो ये भी union and states, federal structure, even जो फेडरल स्ट्रक्चर के जो इश्यूज होते हैं उनके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है। मैं आपको एक एग्जांपल से समझा सकता हूँ, जैसे अभी I think 2021 की बात है, उस टाइम सीबीआई का बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा था, राइट, जो स्पेशल कंसेंट और जनरल कंसेंट की बात हो रही है, तो है आपका पॉलिटिक कॉन्स्टिट्यूशन का ही पार्ट, पर क्योंकि करंट रेलेवेंस में था तो क्वेश्चन पूछ लिया। सेंटर स्टेट के इश्यूज आते हैं या फिर स्टेट स्टेट इश्यूज आते हैं, उनके ऊपर क्वेश्चन आ जाते हैं। इसी तरह से पावर्स के डेवोल्यूशन के ऊपर तो लगभग हर साल क्वेश्चन ही आता है। इसका हम लोग डिस्कस भी करते हैं कैसे you know आपकी अगर लोकल बॉडीज की बात करें तो फंड्स का दिक्कत आ गया, फंक्शंस का दिक्कत आ गया, फंक्शनरीज उस हिसाब से नहीं होते, या आजकल जो नया ट्रेंड आया है फंक्शनैलिटी के रिगार्डिंग, तो ये क्वेश्चन बहुत ही रिपीटेड थीम्स पे यूपीएससी का आता है। सिमिलरली बात करें हम सेपरेशन ऑफ पावर्स की, राइट। अब अगर मैं बात करूं कैसे कैसे पावर्स आपकी सेपरेटेड होती हैं, उनके ऊपर क्वेश्चन आता है, जैसे फॉर एग्जांपल डिफरेंट ऑर्गन्स के बीच में। देखो यहाँ पर ना आप लोगों को दो चीजें पता होनी चाहिए। एक तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं, एक तो सेंटर स्टेट की मैंने अलग बात करी, that is a separate thing. यहाँ पर अगर मैं बात करूं किस तरह से आपका लेजिस्लेचर, किस तरह से आपका एग्जीक्यूटिव, किस तरह से हमारा जो जुडिशरी होता है, यहाँ पर इन तीनों में हमारे यहाँ पे स्ट्रिक्ट सेपरेशन नहीं है। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जहां पर लेजिस्लेचर हमारा एग्जीक्यूटिव काम कर रहा है, जुडिशियल जो हमारी जुडिशरी है वो कुछ लेजिस्लेचर काम कर रही है। तो ये सारे एंगल्स आपको आइडिया होना चाहिए कि कहाँ कहाँ पर हमें सेपरेशन ऑफ पावर्स देखने को मिलता है। जैसे आर्टिकल 50 की आप बात कर लो, and on the other hand बहुत सारी ऐसी चीजें भी होती हैं जहां पर हमारे पास ना ये वाटर टाइट कंपार्टमेंट वाली चीज नहीं होती। हमारे यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट फॉलो होता है वो ज्यादा चेक्स एंड बैलेंस का कॉन्सेप्ट ज्यादा फॉलो होता है as compare to separation of power. And यहीं से ही ना कहीं ना कहीं हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का कंपैरिजन है दूसरे देशों के साथ हमें देखने को मिल जाता है। जैसे मैं अगर बात करूं, अगर यूके की बात करूं, यूएसए की बात करूं, तो यूएस में जैसे हमें एक जुडिशियल सुप्रीमेसी देखने को मिलती है, यूके के अंदर हमें पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी देखने को मिल जाती है। पर इंडिया की बात करें, यहाँ पर हम फॉलो करते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीमेसी को। यहाँ पर हमारे यहाँ पर चेक्स एंड बैलेंस का सिस्टम है ना, उसका आइडिया होना चाहिए। तो अक्सर यूपीएससी ने इसके रिगार्डिंग कभी इंडिया यूके का कंपैरिजन पूछा है, इंडिया यूएसए का कंपैरिजन पूछा है किसी पर्टिकुलर एंगल के अंदर। एंड इवन जब आ, भारत में राष्ट्रपति के चुनाव थे एंड फ्रांस में भी राष्ट्रपति के चुनाव थे, तो इंडिया और फ्रांस का कंपैरिजन भी यूपीएससी ने पूछा हुआ है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, टॉपिक सही आते हैं सिलेबस से, पर सिलेबस को करंट रेलेवेंस के साथ जिसने लिंक कर लिया ना, उसके कहीं ना कहीं सारी चीजें हैंडल हो जाती हैं। Plus at the same time देखो पार्लियामेंट स्टेट लेजिस्लेचर हो गया, आपका एग्जीक्यूटिव जुडिशरी हो गया, हाँ प्रेशर ग्रुप्स हो गया, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा RPA representation of people act हो गया। Plus at the same time एक क्वेश्चन आपके किसी ना किसी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज की रिस्पॉन्सिबिलिटीज के रिगार्डिंग आ जाता है कि कैसा काम वो कर रहे हैं। कभी आपका एनएचआरसी के बारे में, हालांकि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं, आपका जो स्टैट्यूटरी बॉडीज वगैरह या और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, इसके अंदर एक क्वेश्चन आता है कि एनएचआरसी कैसा काम कर रही है या एनसीबीसी ने कैसा काम किया है, नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन ने कैसा काम किया है, ठीक है ना। तो उनका एक जनरल स्ट्रक्चर एंड कुछ स्पेशलाइज्ड फंक्शंस भी हमें उनका एक अच्छे से आइडिया होगा, तो पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन हम अच्छे से आंसर कर पाएंगे। कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। देखो यहाँ पे ना, जैसे आप इस क्वेश्चन को देखिए, जैसे for example constitutionally granted judicial independence is a prerequisite of a democracy, comment. तो यहाँ पर वो आपके सुझाव मांग रहा है एक तरह से, राइट। अब इसका आप लिख दोगे, आप आर्टिकल 50 का जिक्र करोगे एंड ऑल दोज थिंग्स आप कहीं ना कहीं डिस्कस करोगे कैसे जुडिशियल इंडिपेंडेंस है। पर आप नोटिस करो ये तो हमारे बिल्कुल सिलेबस का पार्ट है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है जुडिशियल इंडिपेंडेंस पूरी तरह से। तो जो हमारे कंपोनेंट्स है ना सिलेबस के, अगर हमने उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, ऐसे क्वेश्चंस किए जा सकते हैं गिवन द फैक्ट उसमें अच्छी वैलिडेशन हो एंड अच्छे केस लॉज हम मेंशन कर पाए। सिमिलरली नालसा के बारे में पूछा गया है, ठीक है ना। अब ये लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट के माध्यम से आया था, 1987 की बात है। तो किस तरह से इसने फ्री लीगल एड की बात करी और साथ ही साथ किस किस को फ्री लीगल एड के लिए एंटाइटल्ड है। अब देखो यार, प्रीलिम्स की जानकारी ना यहाँ पे काम आ जाती है। आई थिंक अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 2020 या 2021 का एक क्वेश्चन था जहां पर यूपीएससी ने सवाल पूछा हुआ था कि लीगल एड फ्री में किस किस को मिलती है।
अगर आपने वो प्रीलिम्स वाला क्वेश्चन सॉल्व किया होता बीस इक्कीस का जो क्वेश्चन था, तो ये तेईस वाले के अंदर आप कुछ एक पॉइंटर्स लिखने के लिए आप कैपेबल होते। तो यानी कि जो भी आपके दिमाग में जानकारी आ रही है ना, आपको कहीं ना कहीं उसको यहाँ पे प्रेजेंट करने की अच्छे से कोशिश करनी चाहिए। सिमिलरली ये जो थर्ड वाला स्टेटमेंट है, ये तो देखो थर्ड क्वेश्चन तो आपका बहुत बार रिपीट हो चुका है, multiple times, no doubt about it, this is very much, मतलब ये तो आना ही था क्वेश्चन, ऐसा समझ के चलो। एंड अगर आप इसमें भी कुछ गड़बड़ कर रहे हो तो कहीं ना कहीं फिर हमारी तैयारी में ही कमी थी। Plus at the same time देखो 1993 की बात, हम 1992 और 1993 की बात करते हैं, seventy third and seventy fourth amendment की, उसके 30 साल कंप्लीट हुए थे, तो बहुत बार ये चीज़ न्यूज़ में आती है, पंचायती राज दिवस के रूप में आती है, तो ये क्वेश्चंस उसी के सेंस में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। फिर पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी के regarding British and Indian approach, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है कंपैरिजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का। एंड सिमिलरली अगर हम बात करें प्रिसाइडिंग ऑफिसर किसके, स्टेट लेजिस्लेचर की। अब यहाँ पर भी देखो स्पीकर के रोल की अक्सर बात होती है, काफी सारे स्टेट्स के अंदर काफी सारे इश्यूज आए हैं पिछले सालों के अंदर, एंड वहां पर स्पीकर का रोल एक क्वेश्चनेबल रोल रहा है, चाहे आप महाराष्ट्र की बात कर लो या और जगहों की बात कर लो। तो इस तरह से ना आप लोगों को इन के बारे में सबके बारे में पता होना चाहिए, और पता भी होता है क्योंकि हम पढ़ते हैं करंट अफेयर्स को, पर आपको ना हर चीज के कॉरस्पॉन्डिंग आपको कुछ एक केस लॉज भी अपने साथ में रखने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर 2022 का आपको एक क्वेश्चन दिखाता हूँ, ये पहला ही क्वेश्चन था इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स के बारे में, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा काफी अच्छी अचीवमेंट करी गई। अब यहाँ तो ये बोल रहा है खुद कि रेलेवेंट केस लॉज के साथ इस स्टेटमेंट को एक्सप्लेन कीजिए। अगर इसने नहीं भी लिखा होता ना तब भी हमें केस लॉस लिखने ही थे, चाहे एमसी मेहता केस लॉस की बात कर लो, और भी बहुत सारे हुए हैं समय के साथ। तो ऐसे केस लॉस हमें हर एक एंगल में पता होंगे ना, तो अच्छे से आंसर आप कर पाओगे। या यहाँ पर आप अभी देखोगे ऑर्डिनेंस वाला क्वेश्चन, तो डीसी वाधवा केस को आपको मेंशन करना डेफिनेटली इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपके वाइस प्रेसिडेंट का रोल आप नोटिस कर पाओगे। तो जो कहीं ना कहीं इनके इलेक्शन भी न्यूज में रहे हैं, तो those things become really important. ये डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर वाला तो आपको बता ही दिया, ये यहाँ भी आया है, पिछले साल भी आया था, उससे पिछले साल भी आया था। फिर एक जो हमारा क्वेश्चन आता ही आता है एक बॉडी के रिगार्डिंग, यहाँ पर एनसीबीसी के रोल के बारे में अक्सर पूछा गया है, ठीक है। बाकी सिमिलरली आर्टिकल 356 की बात करें, ठीक है ना, जो प्रेसिडेंट रूल की बात होती है, तो यहाँ पर ना एक्चुअल में अगर आप नोटिस करो तो एक टाइम हुआ करता था जब इसका बहुत ही ज़्यादा ब्लेटेंट मिसयूज किया गया है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी तो बोल के गए थे कि ये डेड लेटर है कॉन्स्टिट्यूशन का, पर हमारे कुछ सरकारें ऐसी रही हैं जहां पर ये काफ़ी बड़ा एक इशू बना, पर कहीं ना कहीं आज के समय थोड़ा इसका जो यूजेज है वो हमें कम देखने को मिल रहा है। अब ये भी ऐसी चीज़ है जो अगर आप एडिटोरियल्स अच्छे से पढ़ रहे हो, सुमित सर के एडिटोरियल डिस्कशन को फॉलो कर रहे हो, तो दीज थिंग्स बिकम पॉसिबल। इसके साथ ही जीएसटी के बारे में हंड्रेड फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में पूछ लिया। अब यहाँ पर ना आपकी इकोनॉमी की जानकारी यहाँ पे काम में आ सकती है।
राइट। और इकोनॉमी में तो देखो तीन बार मेंस के अंदर क्वेश्चन आ चुका है जीएसटी के ऊपर, तो अगर आपने वो चीज़ें पढ़ी होंगी उनको आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर पाओगे। बाकी देखो फेडरलिज्म, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात करते हैं तो आपको चाहे नीति आयोग हो गया या जीएसटी काउंसिल हो गया, बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल्स आपके बन के आते हैं। फिर अगर हम बात करें लिविंग इंस्ट्रूमेंट की तो कैसे कैसे अमेंडमेंट्स हमें देखने को मिलती हैं, कैसे कैसे बेसिक स्ट्रक्चर ने इवॉल्व किया है। बाकी यहाँ पे ना उसने स्पेसिफिक मेंशन कर दिया आर्टिकल 21 का, right to life and personal liberty की बात करी। अब चाहे हम बात करें राइट टू हेल्थ की बात करो, right to a good environment की बात करो, राइट, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आ, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा द एवर एक्सपेंडिंग जो राइट है आर्टिकल 21 वो हमें देखने को मिला है, तो उसके बारे में यहाँ पर चर्चा करी जा रही है। सिमिलरली जेंडर जस्टिस के बारे में इसने क्वेश्चन पूछा एंड साथ ही साथ बोल दिया कि रेलेवेंट कॉन्स्टिट्यूशनल जो सेफ गार्ड्स है या रेलेवेंट कॉन्स्टिट्यूशनल क्या क्या अमेंडमेंट्स हुई हैं या you know constitutional क्या आपके केसेस हुए हैं, उनका भी आपको मेंशन करना होगा, या स्टैट्यूटरी लॉज भी यहाँ पे साथ में लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पे डेफिनेटली मेंशन कीजिए आपको जो भी आपको ठीक लगता है, चाहे वो आपका जोसेफ शीन केस हो, चाहे आप बात कर सकते हो ट्रिपल तलाक के मुद्दे की, Sabarimala Indian Young Lawyer Association versus Union of India, तो उन सबका मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। तो what I am saying is कि अगर आपने ना इस अपने सिलेबस को देखा होगा, पीवाई क्यूज देखा होगा, तो आपको एक पैटर्न दिखेगा, जैसा मैं आपको दिखाने की कोशिश भी कर रहा हूँ। तो ये सबसे बड़ी चीज़ मिलेगी कि सिलेबस अपने सामने होना चाहिए, हर एक कॉम्पोनेंट को आप एक एक करके प्रिपेयर करते रहिए एंड आपको करंट रेलेवेंस अगर आप उन चीज़ों की पकड़ पाए ना तो आप ये पर्टिकुलर सेक्शन बहुत अच्छे से टैकल कर ले जाओगे। तो ये तो बात हुई हमारी पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन की। ये सारे एग्जाम्पल है जैसे आरपीए डायरेक्टली पूछा हुआ है, राइट, ये ऑर्डिनेंस वाला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन में ना रेपिटेशन हमें देखने को मिलती है। इन अ सिमिलर मैनर अगर मैं आगे आऊँ, जैसे आप नोटिस कर पाओगे जैसे यूएस और इंडिया का क्या you know equality का क्या फीचर्स हैं यूएस और इंडिया की, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये वाला, तो इसको आप ट्राई भी कर सकते हो। इसी तरह से हमारा जो अगला सेक्शन रहता है वो आपका गवर्नेंस वाला सेक्शन बन जाता है। गवर्नेंस की जब हम दोस्तों बात करते हैं तो गवर्नेंस का कुछ सिलेबस देखने से पहले आप देख पाओगे कि लगभग 20 से 40 मार्क्स का पेपर हर साल यहाँ से आता है, थोड़ा बहुत वेरिएशंस है but 20 to 40 is the range. अब इसका सिलेबस छोटा है और छोटा है पर इसको आप मल्टीपल जगह यूज भी कर सकते हो। जनरल स्टडीज पेपर टू के अंदर तो है ही, जनरल स्टडीज पेपर फोर के अंदर भी ऐसे कुछ हमें कॉम्पोनेंट्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे गवर्नेंस वाला पार्ट है वो आपका जनरल स्टडीज पेपर फोर में भी यूज हो जाएगा। Plus at the same time यहाँ पर कुछ आपको टॉपिक्स जैसे आपका एनजीओ हो गया, non governmental organisation, self help groups हो गया, यहाँ पर ना आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स पढ़ते हो। जैसे लेट्स से एजुकेशन के सेक्टर में कौन कौन सी एनजीओ है, गर्ल चाइल्ड के लिए कौन सी एनजीओ है, आपके हेल्थ सेक्टर में कौन कौन सी एनजीओ काम कर रही हैं, उनका कैसे रोल रहा है, आपका ईडीआर का क्या रोल रहा है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के अंदर आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स पढ़ते हो। तो जो ये एग्जाम्पल्स आप यहाँ से पढ़ रहे हो ना, ये GS Paper 2 में तो काम आते ही आते हैं, बाकी as a value addition material ये आपके एसे में भी काम आ सकते हैं, एथिक्स में भी काम आ सकते हैं, एंड और जगह पे भी आप इनको एग्जाम्पल्स की तरह यूज कर सकते हो। कई बार तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया है कि एनजीओ का you know जो रोल है वो आ, मतलब एक तरह से डबल एज स्वॉर्ड भी कई बार बोला जाता है। कई बार एनजीओ हमारे देश के लिए अगेंस्ट भी कई बार काम करते हुए कुछ एक एनजीओ देखने को मिली हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। सिमिलरली सिविल सर्विसेज का क्या रोल है, ये GS Paper 2 में भी है, जीएस पेपर 4 में भी है, तो आप उसके साथ लिंक करते हुए पढ़ सकते हो। अब इसमें भी ना देखो करंट अफेयर्स इसमें भी रेलेवेंट बन जाते हैं, राइट। जैसे कुछ भी सरकार की तरफ से रिफॉर्म लाया जा रहा है या सरकार कुछ नया कुछ प्रोग्राम लॉन्च कर रही है, उसके ऊपर यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जाता रहा है पिछले सालों के अंदर भी, एंड आगे भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ से क्वेश्चन आने का। सिमिलरली बात करें सिटीजन चार्टर की, अब जब भी आप ऐसे टॉपिक्स पढ़ोगे ना, या सिटीजन चार्टर, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, आपको इनका मीनिंग तो पता होना चाहिए कि सिटीजन चार्टर होता क्या है, किस तरह से ये चीज़ बनती है, plus at the same time इनके बेनिफिट्स क्या है, एट द सेम टाइम इनके इश्यूज क्या है कि रेगुलरली अपडेट नहीं होता या फिर लोगों को कंसेंसस बेसिस पे नहीं बनाया जाता इसको, है ना, या उसको फॉलो ही नहीं किया जाता। ये सब एग्जाम्पल्स आपके होने चाहिए कि कैसे इनके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, कहाँ पर अच्छे से इंप्लीमेंट हुआ है एंड कहाँ पर अभी भी हमारे लैकुनास हैं जिनको हम बेहतर कर सकते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको इनके भी देखने को मिल जाएंगे। तो सिलेबस छोटा है गवर्नेंस का, इस वजह से यहाँ पे आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल देखो सिविल सोसाइटी ग्रुप्स वाला डायरेक्ट क्वेश्चन है, ई गवर्नेंस के बारे में तो पढ़ते ही हैं, इसके भी एग्जाम्पल्स, ई गवर्नेंस कैसे, और हमारे तो आसपास सब जगह ई गवर्नेंस ही आज के समय, चाहे हम बात करें हमारे पासपोर्ट, ई पासपोर्ट हो गया आज के समय, राइट, एंड इसी तरह से भूमि पोर्टल हो गया, ठीक है, आपकी उमंग ऐप हो गया, या और छोड़ो आपके जो प्रगति है, proactive governance and timely implementation, ये सारे किस चीज के एग्जाम्पल हैं, ये सारे आपके ई गवर्नेंस के एग्जाम्पल्स हैं। एंड ई गवर्नेंस से कैसे आपकी ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी एंड ओवरऑल आपकी जो गुड गवर्नेंस है वो कैसे इंक्रीज हो पाई है, all these things can be answered very well with this particular question. Plus ध्यान में बात ये भी रखनी है कि ई गवर्नेंस का फोकस बस ये नहीं है कि यहाँ पे ईज ऑफ टेक्नोलॉजी हो। ईज ऑफ टेक्नोलॉजी तो एक माध्यम है, कहाँ पहुंचने का, ईज ऑफ लिविंग की तरफ। और ये मेरी स्टेटमेंट नहीं है, हमारे प्रधानमंत्री जी की स्टेटमेंट है। तो अगर आप ऐसे कुछ अच्छे वैल्यू एडिशन पॉइंट्स आप एग्जामिनर के सामने प्रेजेंट कर सकते हो ना, तो you will find that you will do very well in this type of question. Similarly ये वाला क्वेश्चन थोड़ा पॉलिटी में भी मान सकते हो, ठीक है ना, सीसीआई के बारे में, पर ये भी काफी न्यूज में रहता है देखो अक्सर सीसीआई का, चाहे कोई मर्जर की बात हो, right, abuse of official position की बात हो, मतलब you know dominance position की बात हो, मोनोपोली को रोकने के रिगार्डिंग हो गया, ऑल those things ये न्यूज में रहते ही हैं। बाकी फर्स्ट वाला जो टॉपिक है, यहाँ पर आप इकोनॉमी से भी थोड़ा हेल्प ले सकते हो।
ठीक है, तो ऐसा कुछ क्वेश्चंस होते हैं, जैसे 2023 में चार क्वेश्चन देखने को मिले। उससे पहले भी कुछ एक क्वेश्चन जैसे डीबीटी के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आया है कि डीबीटी से कहीं ना कहीं एक प्रोग्रेसिव स्टेप भी है, पर इसकी भी कुछ खामियां हैं। ये क्वेश्चन काफी सिमिलर है जैसा आपने ई गवर्नेंस का देखा। ई गवर्नेंस के भी कुछ फायदे हैं पर कुछ लिमिटेशन भी है। सिमिलरली डीबीटी के भी कुछ फायदे हैं, काफी सारे फायदे हैं बल्कि, पर कुछ लिमिटेशन भी है, जैसे डिजिटल डिवाइड जैसी चीजें हो गया, राइट। तो ये सब एस्पेक्ट्स भी हमें यहाँ पे कवर करने पड़ते हैं। बाकी आपका डोनर एजेंसीज के बारे में पूछा हुआ है, तो क्या क्या रोल रहता है आपके अलग अलग सेक्टर्स का, that is one aspect. Gati Shakti Yojana, ये आपका इकोनॉमी का पर्सपेक्टिव है, हम पढ़ते हैं गति शक्ति योजना के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पढ़ते हैं, वहां पर डिस्कशन रहता है, तो इकोनॉमी का कुछ एंगल आपका यहाँ पर भी पूछा गया है। रीजन पता क्या है इसका पूछने का, क्योंकि जब हम बात करते हैं ना गति शक्ति योजना की, इसका नाम ही वही है कि मल्टी मॉडल you know उसके रिगार्डिंग है, मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के रिगार्डिंग हो गया, राइट। तो इकोनॉमी कम और आपका गवर्नेंस का ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी मिनिस्ट्रीज का आपस में कोऑर्डिनेशन है, इंटर मिनिस्ट्रियल कोऑर्डिनेशन आपको देखने को मिल जाता है। एंड कैसे एक सिंगल माध्यम के द्वारा, सिंगल पोर्टल के द्वारा पूरी अकाउंटेबिलिटी एंड ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज होती है। तो ये इकोनॉमी से ज्यादा आपका एक आपका गवर्नेंस का क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है, जो कि यहाँ पे 2022 में पूछा गया, अगेन आपके करंट अफेयर्स के कॉन्टेक्स्ट के अंदर। सिमिलरली ऐसे कुछ क्वेश्चन जैसे सिविल सोसाइटी एंड एनजीओ के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया, एंड कैसे ये चैलेंजेस हो सकते हैं इसके कॉमन सिटीजन को बेनिफिट करने के लिए पब्लिक डिलीवरी में, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है। बात देखो करें सोशल जस्टिस की, तो सोशल जस्टिस भी जैसे पिछले साल पंद्रह मार्क्स का पूछा गया, राइट। एंड इसके अंदर ना जो आपके टॉपिक्स हैं ये आपके सोसाइटी वाले सेक्शन में जनरल स्टडीज पेपर वन में हेल्प कर सकते हैं आपको, एंड कभी एसे वगैरह में भी हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे टॉपिक्स देखो आप कैसे हैं। आपके टॉपिक्स हैं यहाँ पे हेल्थ, एजुकेशन, ह्यूमन रिसोर्सेज, आपका पॉवर्टी, हंगर, ये सब तो आप सोसाइटी वाले सेक्शन में ही पढ़ते हो। एंड साथ ही साथ आपके वल्नरेबल सेक्शंस के लिए क्या क्या स्कीम्स हैं, क्या क्या उनके लिए किया जा रहा है, इनका अगर आपके पास एक आइडिया होगा ना तो कहीं कहीं और जगह भी आप इसको यूज कर सकते हो। मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ कौन कौन से सेक्शंस की बात करते हैं। हम वुमेन की बात कर सकते हैं, हम युवाओं की बात कर सकते हैं, हम बच्चों की बात कर सकते हैं, हम दिव्यांगजन की बात कर सकते हैं, हम अडल्ट की बात कर सकते हैं, हम schedule caste, schedule tribe, OBC, इन सब की बात कर सकते हैं। तो इनका अगर आपने थोड़ा थोड़ा प्रिपेयर कर लिया, जैसे फॉर एग्जाम्पल इनके लिए क्या कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड्स है, क्या लीगल सेफगार्ड्स हैं, किस तरह की बॉडीज इनके रिगार्डिंग बनाई गई हैं, इनके क्या चैलेंजेस हैं, इनका क्या डेटा है, डेटा मतलब कि कितने परसेंट लोग हैं, या फिर कई बार आपका जो आपकी क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट आती है, right, ministry of home affairs के द्वारा, तो वो रिपोर्ट्स का मेंशन अगर आपने उनका डेटा रेडी कर लिया होगा ना, तो ये आपके जीएस पेपर टू में इन क्वेश्चंस को करने में भी आपकी मदद कर देगा। जीएस पेपर वन में भी आप इनको कहीं ना कहीं यूज कर सकते हो। बाकी जो पॉवर्टी हंगर वाला मुद्दा है ये तो आपका जीएस पेपर थ्री में भी आता ही है, एंड इवन एजुकेशन, हेल्थ या ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर क्वेश्चन जनरल स्टडीज पेपर थ्री में भी आपके आते ही है। तो अगर वो आपका वैल्यू एडेड कंटेंट आपका यहाँ पे प्रिपेयर होगा तो वो क्वेश्चंस करने आपको बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होंगी।
कुछ क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं। जैसे बात करूंगा 2023 की, तो यहाँ पूछा गया स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के बारे में कि स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम ने कैसे मदद करी है, एंड कहीं ना कहीं इनका लिंकेज आप एस्टेब्लिश कीजिए between education, skill and employment, तीनों में क्या आपका लिंकेज है। वेरी वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट, क्योंकि देखो आज के समय अगर मैं बात करूं एक, एक फर्क देखने को मिलता है what the industry demands versus what the education is teaching. तो वो जो आपका ब्रिज है ना, उस ब्रिज को पूरा करने के अंदर स्किल का बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। सिमिलरली यहां पर देखो इसने डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया, ये देखो सिलेबस में मेंशन है ना आपका welfare scheme for vulnerable section, तो वही उसने पूछ लिया वेलफेयर स्कीम फॉर वल्नरेबल किस तरह से डिस्क्रिमिनेटरी है, आप अग्री करते हो या नहीं करते हो। तो दोनों एंगल्स आप यहाँ पे बता सकते हो। डू यू अग्री पूछा हुआ है कि क्या एक्चुअल में आपको डिस्क्रिमिनेटरी लगते हैं, कुछ आप यू नो क्रिटिकली उसको चीज़ को एनालाइज कर सकते हो, या किस तरह से आपको लगता है कि नहीं यार डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं हो रहा, बल्कि हमारी सरकार की जो अप्रोच है जिसके माध्यम से हम चाहते हैं कि सबका साथ सबका विकास हो पाए, वहां तक हम कैसे पहुंचेंगे। तो अपने आंसर्स के अंदर आपको रीजन देने पड़ेंगे दोनों पर्सपेक्टिव से। सिमिलरली पिछले सालों के अंदर यहाँ पे बात करी गई है पर्सन विद डिसेबिलिटी की, तो जैसा मैंने कहा ना किसी ना किसी एक वल्नरेबल सेक्शन के रिगार्डिंग यूपीएससी हमसे क्वेश्चन पूछ ही लेता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पर आपका जो वेलफेयर स्कीम्स है उसका तो बात करी ही करी गई वेलफेयर स्कीम्स, पर उसने साथ में इसको इकोनॉमी के साथ लिंक कर दिया कि कैसे इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट है, आ, इनका हमें मैनेजमेंट करना ज़रूरी होगा, अदरवाइज हम गरीबों तक नहीं पहुंच पाएंगे या फिर उनके जो एस्पिरेशंस हैं हम उनको मीट नहीं कर पाएंगे। तो ये क्वेश्चन आया। प्लस आपके यहाँ पे चिल्ड्रन की बात कर दी, तो फिर से आपके वल्नरेबल सेक्शन के लिए हमारे जो एजुकेशन एक्ट्स है, ठीक है ना, जो राइट टू एजुकेशन एक्ट है वो हो गया यहाँ पे। तो मेरा कहने का अर्थ बहुत सिंपल है कि डिफरेंट डिफरेंट वल्नरेबल सेक्शन को आप प्रिपेयर कर लीजिए, ए वन पेजर आप नोट्स भी बना सकते हो जिसके अंदर उनका डेटा, उनके रिगार्डिंग क्या कॉन्स्टिट्यूशन सेफगार्ड्स हैं, उनके क्या इश्यूज हैं, एंड आगे हम और क्या चीज़ें कर सकते हैं। थोड़ा बहुत आपका डेटा के साथ अगर आप इसको एनरिच कर दोगे, ये वाले क्वेश्चन आपके सोशल जस्टिस के बहुत बढ़िया ढंग से आप हैंडल कर ले जाओगे। I hope that is clear. ठीक है, तो ये पिछले 2021 का भी आप देख सकते हो, ऐसे कुछ क्वेश्चन आईसीटी वगैरह के ऊपर भी पूछे गए हैं। अब आखिरी सेक्शन की तरफ चलते हैं, that is IR, international relations. जैसा मैंने आपको कहा ये एक फिक्स सेक्शन है कि हर साल आपको 50 नंबर का पेपर आएगा ही आएगा। आप पिछले 5 साल में देख लो, जो क्वेश्चन नंबर 9 और 10 होता है एंड क्वेश्चन नंबर 19 और 20, ये दो क्वेश्चन आपके 10-10 मार्क्स के, तो 20 नंबर का पेपर यहाँ से, एंड ये 15-15 मार्क्स के, तो 30 नंबर का पेपर यहाँ से। तो ये टोटल जो 50 नंबर का आपका पेपर आता है ये फिक्स है, आपका आईआर से आएगा ही आएगा। ये इसका सिलेबस दे रखा है कि इंडिया और नेबरहुड के बारे में पढ़ना है, हमें ग्लोबल ग्रुपिंग्स के बारे में पढ़ना है, डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज की पॉलिसीज का क्या इंडिया के ऊपर इफेक्ट क्या आ रहा है, इंडियन डायस्पोरा क्या है, और इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस, ये सब चीज़ों के बारे में। कई बार ना देखो हम इसको स्टैटिक में पढ़ते जरूर हैं, इंडियन पॉलिसीज को पढ़ते हैं, all those things we keep on studying, गलत नहीं है, उनको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, नो डाउट अबाउट इट, पर एग्जाम पर्सपेक्टिव से करंट रेलेवेंस हमें हर चीज़ की पता होनी चाहिए। मैं फिर से इस बात को एम्फोसाइज कर रहा हूँ, पिछले चार से पाँच साल में जो नब्बे परसेंट क्वेश्चन जो यहाँ पे पूछे गए हैं वो प्योरली करंट अफेयर से पूछे गए हैं। जैसे क्वाड के ऊपर क्वेश्चन आ गया, नेटो के ऊपर क्वेश्चन आ गया, आपका I T U to के ऊपर क्वेश्चन आ गया, ऑकस के ऊपर क्वेश्चन आ गया, इनके ऊपर रेगुलर बेसिस के ऊपर आर्टिकल्स आते हैं द हिंदू के अंदर, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर, एंड उसी डायमेंशंस के ऊपर, उन्हीं लाइंस के ऊपर यूपीएससी क्वेश्चन पूछता रहा है। तो सबसे बढ़िया तरीका इसको प्रिपेयर करने का यही है कि रेगुलर बेसिस पे आप एडिटोरियल्स आप फॉलो करते रहिए। सुमित सर की आप डिस्कशन फॉलो कर सकते हो। आई थिंक बहुत बच्चों को पिछले सालों में हेल्प करी है, इस साल भी आई एम श्योर आपको बहुत हेल्प करेगी। जैसे अगर मैं बात करूं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, एससीओ के ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन आया। मतलब एससीओ के अंदर देखो काफी सारे इश्यूज हैं एससीओ के अंदर, आप जानते होंगे ये किस तरह से हमें कॉन्फ्लिक्ट एक देखने को मिलता है, कैसे आपको you know बात करें इंडिया पाकिस्तान हो गया, इंडिया चाइना हो गया, या और भी इस तरह के कंसर्न्स आजकल तो एक्सपेंशन हो रहा है इस चीज़ का, तो दैट इज़ वन थिंग। बाकी देखो इंडियन डायस्पोरा, ये तो आपका डायरेक्ट यहाँ पे मेंशन ही है इंडियन डायस्पोरा के बारे में, बट यहाँ पर भी आपको एक अच्छा खासा डेटा आपको प्रेजेंट करना होगा, कहाँ कहाँ पे इंडियन डायस्पोरा ने काफ़ी मदद करी है। जैसे अगर मैं बात करूँ यूएसए की, तो यूएसए की पॉलिटिक्स के अंदर हमारा इंडियन डायस्पोरा काफ़ी अच्छे से काम करता है। कई बार प्रेशर, मतलब जो पॉजिटिव प्रेशर होता है उसको भी क्रिएट किया जाता है। न्यूक्लियर डील जो हुई वो कहीं ना कहीं इंडियन डायस्पोरा ने भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। और भी एज ना, मतलब तो हमारे जो डायस्पोरा है उसको बोला जाता है कि एज अ हमारे भारत के एक राजदूत ही हैं एक तरह से, इनफॉर्मल एम्बेसडर्स की तरह यहाँ पे काम करते हैं। तो ये पॉइंटर्स आपके जो डॉक्टर एस जयशंकर कहते हैं या फिर हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं, उनके कुछ अच्छे पॉइंटर्स भी आप यहाँ पे यूटिलाइज कर सकते हो। बाकी देखो नाटो का एक्सपेंशन हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है, स्वीडन लेटेस्ट मेंबर बना तो क्वेश्चन बनता था, रशिया यूक्रेन का क्राइसिस चल ही रहा है, एंड नाटो के ऊपर क्वेश्चन कहीं ना कहीं इफेक्टिव बनता ही था कि क्या इंडिया के ऊपर इसके ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा, ये एक तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। Similarly IMO, international maritime organisation, ये देखो न्यूज़ में था बट उतना ज़्यादा न्यूज़ में नहीं था, तो ये एक मैं क्वेश्चन मान सकता हूँ जो थोड़ा सा टफर लाइंस पे यूपीएससी ने पूछा, बट बाकी क्वेश्चन डायरेक्टली आपके in line with the trend ही थे। इसके अलावा अगर पीछे चले थोड़ा सा दो हज़ार बाईस में, तो श्रीलंका के अंदर क्राइसिस आया, बिल्कुल आया, तो उस समय इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा मदद करी। एंड आप नोटिस भी कर रहे हो, चाहे हम बात करें आपके पेरिस क्लब के माध्यम से, या इंडिया ने एक बेसिकली ना ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच हमेशा यहाँ पे यूज़ करी है, चाहे पास्ट में हो गया चाहे अब की बात कर लो। तो ये जो बात करना एज ओल्ड फ्रेंड की, तो हमने पास्ट में भी श्रीलंका की बहुत ज़्यादा मदद करी है, तो आप उनको भी मेंशन कर सकते हो, बट ज़्यादा रेलेवेंस यहाँ पे करंट की ही आपको देनी पड़ेगी कि कैसे कैसे चाइना को आप, आप कंपेयर कर सकते हो यहाँ पे। In a similar manner BIMSTEC और सार्क, इनका तो देखो डिस्कशन हर एक मैगजीन के अंदर आपको देखने को मिल जाता है कि सार्क की कैसे एक इनइफेक्टिवनेस हमें देखने को मिल रही है, और भारत की कई बार कोशिश भी है कि कैसे हम बिम्स्टेक को यूटिलाइज कर पाएँ, and BIMSTEC Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, वहाँ को हम कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं अलग अलग कंट्रीज के साथ। तो that is one very very important point कि क्या सिमिलरिटीज हैं क्या डिसिमिलरिटीज हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आपके नोट्स में से ये देखने को मिल जाएगा।
फिर आई टू यू टू पिछले साल ही बना था, मतलब 2022 में ही आई थिंक बना था, एंड उसी साल क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो करंट अफेयर्स से क्लीन एनर्जी वाला पॉइंट है, ये आप थोड़ा एनवायरनमेंट से, थोड़ा इकोनॉमी से, थोड़ा अपने जोग्राफिकल नॉलेज आप वहाँ पे यूज़ करते हुए इसको यहाँ पे आंसर कर सकते हो, क्या क्या अलग अलग दुनिया भर में इनिशिएटिव चल रहे हैं। तो दैट इज़ वन थिंग। चाहे आप इसमें क्लीन एनर्जी के अंदर कोई भी आप एनर्जी देख लो जो क्लीन हो, ठीक है। एंड 2021 में भी ऐसे ही आपके कुछ क्वेश्चन है, जैसे ऑकस के बारे में मैंने आपको बताया। अब एससीओ के बारे में देखो 2021 में क्वेश्चन था एंड आपका 2023 में फिर से क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो क्योंकि यार करंट अफेयर्स में है ना, तो इसके ऊपर क्वेश्चन बनते ही हैं। इंडो पैसिफिक वाला तो पॉइंट बार बार आता ही है, इससे 2020 वाला पेपर देखोगे वहां पे दो क्वेश्चन क्वाड के रिगार्डिंग देखने को मिलते हैं। तो what I am saying is कि I R prepare करो, नोट्स से पढ़ो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर करंट रेलेवेंस आपको बिल्कुल इसकी अच्छे से पता होनी चाहिए। अगर करंट रेलेवेंस क्लियर रहेगी तो ये चीज़ें आप कर पाओगे। अब आखिरी चीज़ जो हमें बतानी थी कि कहाँ से सर पढ़ सकते हैं इस चीज़ को, देखो पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन की भी आपकी प्रहार बुकलेट्स आती हैं, आपकी गवर्नेंस की भी प्रहार बुकलेट्स आती हैं, एंड आपकी सोशल जस्टिस की प्रहार बुकलेट्स भी हैं, एंड इवन आईआर की भी आपको प्रहार बुकलेट्स आती हैं। तो आपको कहीं पर भी इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। आपको हमारी जो प्रहार बुकलेट्स हैं वो डेफिनेटली मिल जाएंगी, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं इसका लिंक भी लगा दूंगा। और इसमें जो कंटेंट होगा ना, प्रॉपर वैल्यू एडेड कंटेंट होगा। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि डेटा यहाँ से कहाँ से उठाऊं, इसका कहाँ से उठाऊं, नहीं, वो सारी चीज़ें हमारी टीम ने प्रहार बुकलेट इसी तरह से बनाई है ताकि यहाँ पे आपका स्टेटिक और करंट आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाए एंड आप अपने सीएससी मेंस 2024 को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। आई होप आप सभी को आज का सेशन बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you very much for the discussion.